सातों दिन वही काम रहता है, सुबह शाम दिन दोपहर। हस्बैंड का भी कभी छुट्टी नहीं रहता तो हम लोग बहुत ही अच्छे से मैनेज करके रखते हैं। ले जाए, थोड़ा मन करता है कभी कभी उनके साथ हम लोग को भी थोड़ा टाइम मिले, थोड़ा घूमे टहलने खाए पिए, पर ऐसा नहीं। Hello my YouTube family, good morning, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? आप सभी का मेरे चैनल पे एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो सुबह के बज चुके हैं साढ़े आठ और लड्डू को स्कूल भेज दी हूँ। आजकल उनका पेपर चल रहा है तो चले जाते हैं सात बजे और दस बज के पंद्रह मिनट तक उनका छुट्टी हो जाता है, घर आ जाते हैं। तो आज उनके टिफ़िन के लिए बनाई थी हाँ इडली, जिसमें मैंने प्याज, टमाटर और नमक, थोड़ा सा हल्का सा मसाला भी डाला हुआ था, जिससे हाँ चटनी वगैरह की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि वो चटनी नहीं खाते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा वेजिटेबल डाल के उनके लिए बनाया था। फिर साथ में हम अपने और हस्बैंड के लिए भी वही नाश्ता बना रहे थे, क्योंकि तुरंत मुझे खाना भी बनाना था आज सुबह ही। हस्बैंड को जाना था कहीं दूसरे लोकल मार्केट में, तो वो दोपहर में नहीं आ पाते खाना खाने के लिए, तो इसलिए उन्होंने बोला कि मैं आज दस बजे तक निकलूँगा, पर अगर तुम्हें कुछ बनाना हो तो बना दो, मैं हल्का सा खा के निकल जाऊँगा। तो मैंने सोचा चलो और बना देती हूँ, और लड्डू भी आ जाएंगे साढ़े दस बजे तक, तो मेरा भी जो काम है सुबह के टाइम ही ख़त्म हो जाएगा। तो आज मैं बना रही हूँ, ये अरवी के जैसे होता है हमारे यहाँ, तो इसे बंडा बोला जाता है। तो ये अरवी के जैसे इसका टेस्ट भी होता है, बस ये थोड़ा सा अलग होता है, तो देखने में अच्छा लगता है, खाने में भी अच्छा लगता है, पर इसको बनाने और खाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है, क्योंकि अगर इससे अच्छे से और सतर्कता से ना छिला जाए, ना काटा जाए, तो ये हाथों में बहुत ही ज़्यादा खुजली करती है। इसलिए मैं अपने हाथ में, आप सब देख सकते हैं, पॉलीथीन पहन के मैंने इसको साफ़ किया और इसको कट भी कर रही हूँ। पर मेहनत थोड़ी तो ज़रूर लगती है, पर ये मेरा फेवरेट सब्जी है, तो मैं आ, सीजन में इसको दो चार बार ज़रूर बनाती हूँ। तो हस्बैंड से मैं बोली थी कि अगर मार्केट में ये वाली सब्ज़ी मिल रही है तो आप ज़रूर ले आइए। अरवी उनको ज़्यादा पसंद है, पर ये बंडा वाला जो सब्ज़ी ये वो कम ही खाते हैं, लेकिन मेरी वजह से ले आते हैं। तो एक तरफ मेरा इडली जो है बन गया था, हस्बैंड मेरे नहा धो के पूजा कर रहे थे। दूसरी तरफ सब्जी को मैंने अब फ्राई करने के लिए डाल दिया है। तो फ्राई कर देने से इसका जो जैसे गले में खराश सा होता है, खुजली सा होता है, वो नहीं होता। अच्छे से फ्राई कर दूँगी। दूसरी तरफ कुकर में मेथी का तड़का लगा के और जो ठंडा मसाला होता है, मतलब जो सरसों, लहसुन और गरम मसाले मिक्स करके जो मसाले होते हैं वही आप पीस के तड़का लगाए थे। फिर ये फ्राई की हुई जो सब्जियां हैं इसमें डाल दिए। फिर चला के इसमें थोड़ा सा पानी डाल के कुकर में सीटी लगाएंगे, बहुत ही अच्छे से पक जाएगा। इसका टेस्ट भी बहुत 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 ही अच्छा आता है खाने में। आप सब देख सकते हैं देखने में कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है, खाने में भी इतना ही टेस्टी लगता है। उसके बाद यहाँ पे लड्डू आ गए थे स्कूल से, हस्बैंड भी मेरे आ, जा चुके हैं, तो अभी आ, दूसरे मार्केट में गए हैं विजिट के लिए। तो यहाँ पे ये आए हैं और खाने में इतनी ज़्यादा लापरवाही करते, इनको बस आ, आ, वही नाश्ता वाली चीज़ें या तो पसंद है बना के दे दो, या फिर इनको आ, बाहरी चीज़ दे दो खाने पीने वाला, दूध दे दो, बिस्किट दे दो, चॉकलेट दे दो, पर खाना ये खुद से अच्छे से नहीं खाना पसंद करते। तो इसलिए मैं इनको डांट डांट के ही आ, खाना भी सुबह शाम तो ज़रूर खिला देती हूँ। तो यहाँ पे मैं उनको थोड़ा सा डांट के खाना खिला रही थी। तो मेरे हस्बैंड का जो है वो हफ्ते में एक दिन भी उनका छुट्टी नहीं रहता। हाँ ये होता कभी कभार एक आध घंटा थोड़ा सा लेट हो जाता है जाने में, मतलब जानबूझ के रुक जाते हैं हफ्ते में। जब मैं आ, थोड़ा सा मतलब कहती हूँ कि आप एक दिन भी हम लोग को टाइम नहीं देते हैं तो रुक जाते हैं। तो यहाँ पे आ, पहले मैं लड्डू का पार्सल रिसीव करवा लेती हूँ। यहाँ पे इनके लिए मैंने एक टॉय खिलौने कुछ वेजिटेबल ऑर्डर किया था, वही आ गया था। ये काफ़ी ज़्यादा खुश थे क्योंकि घर पे अकेले ही रहते हैं तो ये बहुत बोर होते हैं। अक्सर कहते हैं मम्मा मैं अकेला हूँ अकेला हूँ, बहुत बोर होते हैं। तो ये जो भी खिलौने वगैरह का डिमांड करते हैं तो मंगा देते हैं, जिससे ये जो अकेले रहते हैं खेलने में इनका भी मन लगा रहे, ये भी परेशान ना हो। मुझे भी बुरा कभी कभी लगता है कि एक ही बच्चे से दो बच्चे होते हैं तो आपस में खेलते हैं तो उनको अच्छा लगता है, उनको एक कंपनी मिल जाती है। पर आ, हम लोग कितना खेलेंगे, मेरा भी सातों दिन वही काम रहता है, सुबह शाम दिन दोपहर। हस्बैंड का भी कभी छुट्टी नहीं रहता, तो बच्चे के लिए स्कूल या तो टॉय दो चीज़ तो हम लोग बहुत ही अच्छे से मैनेज करके रखते हैं। हस्बैंड को एक दिन भी टाइम नहीं रहता है क्योंकि उनका प्रमोशन हुए एक मंथ हो गए हैं और उन्होंने अपने प्रमोशन का हम लोग को पार्टी देने के लिए बोला था, बोला था होटल ले चलेंगे खाना खिलाने के लिए, पर उनके पास इतना भी टाइम नहीं है कि हम लोग को टाइम दे पाएँ और पार्टी दे पाएँ, कुछ खिलाने पिलाने के लिए बाहर ले जाएँ। थोड़ा मन करता है कभी कभी उनके साथ हम लोग को भी थोड़ा टाइम मिले, थोड़ा घूमे टहले खाए पिए, पर ऐसा नहीं हो पाता है। क्या करें, जॉब भी ज़रूरी है। तो उनका जॉब जो है सातों दिन हफ्ते के रहते हैं, पर हम लोग दोनों लोग मैनेज करके हाँ किसी तरह चला रहे हैं। तो यही था मेरा आज का छोटा सा ब्लॉग और इतना ही आज का ब्लॉग मैं शूट कर पाई थी। तो बस यही इतना आप लोग के साथ शेयर कर दिया है। मिलते हैं आप लोग से अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।